हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Ambition Nursing Classes में। देखिए, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक NORCET जो एग्ज़ाम होता है आपका, उसका नोटिफिकेशन जो है वो आउट हो गया है और ये नोटिफिकेशन आया था एक तारीख को। कब ये नोटिफिकेशन आया? एक तारीख को। और इस नोटिफिकेशन के अंदर हम देखेंगे कि कुछ चेंजेस हुए हैं। बहुत बड़ा चेंज हुआ है किसके अंदर, एग्जाम पैटर्न के अंदर, क्वेश्चंस के अंदर, जिसकी हम आगे बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, यहाँ पर आपको पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो दी जाएगी कि NORCET एग्जाम आपकी बार क्या चेंजेस आया और किस तरीके से आप इसके फॉर्म भर सकते हैं और क्या क्या चीज़ें आपको जरूरत रहेंगी। चलिए वीडियो को अपन स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, NORCET का जो एग्जाम होता है वो नर्सिंग ऑफिसर के रिक्रूटमेंट के लिए होता है, एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है, ठीक है। ये जो पोस्ट है वो लेवल सेवन की पोस्ट है, जिसमें पे मैट्रिक्स जो रहता है पे बैंड टू के अंदर रहता है, जिसमें नाइन्टी थ्री हंड्रेड से लेके थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड तक की ग्रेड पे रखी जाती है, यानी इस बैंड के अंदर ही आता है, उसकी ग्रेड पे रखी जाती है फोर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है, ये इसकी ग्रेड पे रखी जाती है। और ग्रुप बी जो है वो AIIMS न्यू दिल्ली के अंदर आता है। अदर AIIMS की जो है, जो AIIMS है उसके आधार पर जो अवेलेबल वैकेंसीज हैं उन पे यहाँ पे रखे गए हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। यदि आप अपीयरिंग होना चाहते हैं किसमें, NORCET के लिए, तो आपके लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो क्या होनी चाहिए, सबसे पहले अपन उसकी बात कर लेते हैं। तो आपके पास जो है बीएससी ऑनर्स नर्सिंग होनी चाहिए, या फिर आपने बीएससी नर्सिंग की हुई होनी चाहिए किसी भी इंडियन नर्सिंग काउंसिल से, या फिर state nursing council recognise institute से, या फिर यूनिवर्सिटी से। तो मैं आपको बेसिक बता दूँ, सबसे पहले आपके पास बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए। दूसरा, या फिर आपके पास बीएससी का पोस्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए किसी भी इंडियन नर्सिंग काउंसिल से या फिर स्टेट यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। इसके अलावा क्या होना चाहिए, आपके पास रजिस्टर्ड होने चाहिए आप एज ए नर्स या फिर मिडवाइफ, सॉरी रजिस्टर्ड और मिडवाइफ विद स्टेट और इंडियन नर्सिंग काउंसिल, यानी कि दो चीज़ आपके पास होनी चाहिए। यदि आपके पास ये बीएससी नर्सिंग की डिग्री नहीं है तो फिर आपके पास दूसरा क्या होना चाहिए, आपके पास जो है डिप्लोमा होना चाहिए किसके अंदर, जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी के अंदर, यानी कि आपके पास क्या होनी चाहिए, जीएनएम होनी चाहिए किसी भी इंडियन नर्सिंग काउंसिल से या फिर state nursing state nursing council से, ठीक है। चलिए, इसके बाद आप एक रजिस्टर्ड नर्स होने चाहिए, मिडवाइफ होनी चाहिए किसी भी स्टेट या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल के अंदर। इसके बाद यदि आपने जीएनएम की हुई है तो आपको दो साल का एक्सपीरियंस वो लोग मांगेंगे। जो आपका हॉस्पिटल होना चाहिए वो लगभग पचास बेड का हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। वहीं यदि आपने बीएससी नर्सिंग की हुई है तो आपको किसी भी प्रकार के एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, इसके बाद हम बात करते हैं एज लिमिट के बारे में, यानी कि आपकी एज लिमिट क्या रहनी चाहिए। तो देखिए, यदि आपकी एज है अठारह से तीस साल तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं और यहाँ पे आपको एज जो है रखी गई है। इसके बाद हम बात करें तो कुछ एज रिलैक्सेशन दी गई है, वो हम आगे बात करेंगे कि आप यदि कैटेगरी के अंदर आते हैं, ये जो एज है वो जनरल है, इसके अलावा कैटेगरी के अंदर आते हैं, कोई एक्स सर्विसमैन के अंदर आते हैं, तो वहाँ पे आपको जो एज है उसमें क्या किया है, रिलैक्सेशन दिया गया, वो हम आगे बात करेंगे, ठीक है। जो एज है वो काउंट होगी कहाँ पे, जो last date of closing of application form है वहाँ तक जो आपकी एज वो है काउंट हो जाएगी। चलिए, अब हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट की बात करें तो एप्लीकेशन फीस यहाँ पे देख लेते हैं। तो यदि आप जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो आपको फीस रखी गई है तीन हज़ार रुपये। वहीं यदि आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर आते हैं तो आपकी फीस रखी गई है चौबीस सौ रुपये। यदि आप पर्सनल विद डिसेबिलिटीज हैं तो यहाँ पे किसी भी प्रकार की फीस आपको नहीं दी जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, जो कैंडिडेट हैं वो प्रिस्क्राइब होने चाहिए एप्लीकेशन फीस जो है वो किस तरीके से दे सकता है, तो डेबिट कार्ड से दे सकता है, क्रेडिट कार्ड से दे सकता है, नेट बैंकिंग से दे सकता है, ठीक है। यानी कि ये जो फॉर्म भरे जा रहे हैं ये कैसे भरे जा रहे हैं, ऑनलाइन भरे जा रहे हैं, तो आपको फीस का पेमेंट भी कैसा करना पड़ेगा, ऑनलाइन करना पड़ेगा, किसी भी प्रकार की ऑफलाइन फीस आपसे नहीं ली जाएगी, ठीक है। आगे चलिए, एक बार यदि आपने एप्लीकेशन फ़ीस दे दी उसके बाद कभी भी जो फीस है वो रिफंडेड आपको नहीं की जाएगी। तो ये बात कर लिया आपने किसके बारे में, फीस के बारे में। आगे बढ़ते हैं, देखिए कुछ आप जनरल कंडीशंस की बात कर लेते हैं, फिर जनरल इंट्रोडक्शन की, सॉरी इंस्ट्रक्शंस की बात कर लेते हैं कि कुछ आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस रखे गए हैं वो क्या है। तो सबसे इसमें हम बात करें इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो एप्लीकेशन रखा गया है वो आपका क्या रखा गया है, ऑनलाइन मोड के अंदर आपको एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना है। एप्लीकेशन कहाँ जाके फिल करना है, तो ये वेबसाइट दी गई है AIIMS exams dot A C dot in, इस वेबसाइट पर जाके आपको एप्लीकेशन जो है वो फिल हो जाएगा। एप्लीकेशन की जो डेट रखी गई है वो एक अगस्त 2024 से लेकर और 21 अगस्त 2024 शाम को 5 बजे तक आपका लास्ट जो एग्जाम फॉर्म है वो फिल हो जाने चाहिए, ठीक है। इसके बाद अपन आगे बात करते हैं तो जो करेक्शन है या फिर अपन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में भर दिया उसके अंदर कोई एडिट अपन करना चाहते हैं तो उसके लिए जो डेट आएगी वो डेट भी इन्होंने डाल दी है पहले 22 अगस्त से 24 अगस्त, यानी कि दो दिन के अंदर आपको जो है वो चेंज आप कर सकते हैं। ये करेक्शन विंडो आपको खुल जाएगी और करेक्शन विंडो कंप्लीट होने के बाद यानी कि ये जब विंडो आउट हो जाएगी इसके बाद आपको कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा कि आप वापस से कोई चेंज कर पाएँ। करेक्शन विंडो की जो लास्ट डेट है और लास्ट टाइम है वो क्या रखा गया है, चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस से शाम को पाँच बजे के बाद कभी भी आप इसके अंदर चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, जो ऑनलाइन पोर्टल है इस एप्लीकेशन के लिए वो क्लोज हो जाएगा कब, 21 अगस्त को रात को 12 बजे, सॉरी रात को, सॉरी शाम को 5 बजे ये जो है क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आप किसी भी तरह का फॉर्म जो है वो नहीं भर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे बात कर लिया हमने। इसके बाद बात करें आपको साइन और जो अपलोड इमेज के कुछ इंस्ट्रक्शन है वो आपको नीचे मिल जाएंगे, आप इसकी पूरी जो फॉर्म भरने जाएंगे वो आपको पता चल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं अपन एज के रिलैक्सेशन के बारे में। ऊपर मैंने आपको बताया था कि एज क्या रखी गई है, तो जनरल की जो एज है वो कितनी 18 मिनिमम है और मैक्सिमम कितनी है 30 साल। लेकिन कुछ यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया गया है एज के अंदर, वो हम बात कर लेते हैं कि यदि आप S C S T category से आते हैं तो आपको पाँच साल की छूट दी गई है, यानी कि आप पैंतीस साल तक बढ़ सकते हैं, अपर लिमिट में पाँच साल की छूट आपको दी गई है। यदि आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको तीन साल की छूट दी गई है, यानी कि आप तैंतीस साल तक जो है फॉर्म भर सकते हैं। यदि आप फिजिकली डिसेबल्ड आते हैं तो वहाँ पर आपको दस साल की छूट दी गई है, ठीक है। <clears throat> दूसरी बात करें तो यहाँ पे जो मैक्सिमम एज है एप्लीकेंट की वो crucial date shall not be exceed, यानी कि 56 से ऊपर वो नहीं होना चाहिए। एक तरीके से आप मान सकते हैं कि 56 से ऊपर आपकी एज नहीं होनी चाहिए। यदि आप पीडब्ल्यूबी कैटेगरी के अंदर आते हैं और आपके साथ ओबीसी कैटेगरी के अंदर आप आते हैं, ठीक है, तो आपको तेरह साल की छूट दी गई है, लेकिन आप छप्पन साल से ज़्यादा की एज उसके अंदर नहीं होनी चाहिए। वहीं यदि आप फिजिकली डिसेबल्ड हैं और इसके बाद बात करें आपसे S C S T category के अंदर आते हैं तो आपको पंद्रह साल की छूट दी गई है, लेकिन वही आप छप्पन साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। वहीं यदि हम बात करें आप एक्स सर्विसमैन के अंदर आते हैं या फिर कोई कमीशन ऑफिसर है इंक्लूडिंग जिसमें ई सी ओ और एस एस सी ओ के अंदर आते हैं तो आपको पाँच साल की छूट दी गई है, लेकिन वही चीज़ आ जाती है आप छप्पन साल से ऊपर की नहीं होनी चाहिए। इसके बाद यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट के सिविलियन एम्प्लॉय रहे हैं ग्रुप बी की पोस्ट के लिए, तो वहाँ आप सेंट्रल गवर्नमेंट के सिविलियन एम्प्लॉय रहे हैं, जनरल अनरिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो आपको पाँच साल की छूट दी गई है। यदि आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको आठ साल की छूट दी गई है। यदि आप एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं आपको दस साल की छूट दी गई है। ये क्या है, एज रिलैक्सेशन आपको पता चल गया। आगे बात करते हैं अपन कि जब फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पे उसके बाद आपकी काउंसलिंग होती है, तो काउंसलिंग में आपको कास्ट या फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट बनाना होता है। तो यदि आप S C S T O B C category से आते हैं, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हैं, तो जनरल कैटेगरी को छोड़ के आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं तो आपको क्या चाहिए होता है, एक आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है या फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको चाहिए होता है। अब बात करते हैं इसमें प्रॉब्लम आती है कि कैटेगरी सर्टिफिकेट कब का होना चाहिए, तो देखिए फाइनेंशियल ईयर दी गई है इसमें दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस का जो वैकेंसीज है, ये एडवर्टाइजमेंट इसके अंदर आया फाइनेंशियल के अंदर। तो आपको बताते हैं कि 1 अप्रैल 2024 से 31 मार्च 2025 के बीच में आपका जो सर्टिफिकेट है वो बना होना चाहिए। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, इससे पहले का बिल्कुल आपका नहीं चलेगा। चलिए आगे बात करते हैं, और इसमें कुछ खास नहीं है। यहाँ पे आप बात करें तो जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के अंदर आते हैं तो क्या क्या डिसेबिलिटी हो सकती है। देखिए एल डी यानी कि लोकोमोटर डिसेबिलिटी हो सकती है, ओ एल का मतलब 1 लाख के अंदर है, एल सी ओ एल का मतलब लेप्रोसी क्योर्ड 1 लाख के अंदर है, डी डब्ल्यू का मतलब ड्वार्फिज्म है, ए ए वी का मतलब एसिड अटैक विक्टिम्स है, जो कैटेगरी सी के अंदर रखा जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं अपन, तो आपको जो वेबसाइट है वो कहाँ पे भरनी है, AIIMS exam A C dot in के अंदर आपको फॉर्म फिल करना है। इसके बाद जो आपके वेबसाइट के अंदर जो एडमिट कार्ड आएंगे, आपके फॉर्म भरने के बाद एडमिट कार्ड आएंगे, वो भी आपके इसी वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। किसी भी प्रकार का एडमिट कार्ड आपको पोस्ट के द्वारा नहीं सेंड किया जाएगा। ठीक है, तो एडमिट कार्ड आपको कहाँ से डाउनलोड करने हैं, AIIMS की वेबसाइट से ही डाउनलोड करने हैं। आगे बढ़ते हैं, चलिए इसके अंदर चलें अपन। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आने वाली है वो क्या है, पैटर्न और स्कीम ऑफ एग्जाम, यानी कि यहाँ पे चेंज आया है और बहुत बड़ा चेंज आया है, उसकी हम बात कर लेते हैं। तो आपको पता है पेपर के पैटर्न की हम बात करें तो जो NORCET का एग्जाम वो दो स्टेज के अंदर कंडक्ट होता है। स्टेज वन के अंदर जो होती है NORCET प्रीलिमिनरी होता है, यानी कि प्री होता है। इसके बाद स्टेज सेकंड के अंदर होता है वो NORCET मेंस होता है। पहले स्टेज की हम बात कर लेते हैं NORCET प्री एग्जाम की, जिसकी स्कीम की बात करें एग्जामिनेशन किस प्रकार से होता है, तो एक क्या होता है, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन होता है प्री, यानी कि इसके जो मार्क्स हैं वो कभी भी मेरिट के अंदर कंसीडर नहीं किए जाते। हम यदि बात करें तो ये 90 मिनट आपको क्या दिया जाएगा, इसके अंदर टाइम दिया जाएगा और 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और 100 कैसे होंगे, आपके एमसीक्यू होंगे और कितने नंबर के होंगे, 100 मार्क्स होंगे, यानी कि एक क्वेश्चन कितने नंबर का हो जाएगा, एक मार्क्स का हो जाएगा। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब ये जो 100 क्वेश्चन हैं, ये 100 क्वेश्चन हैं, इनका क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, जिसमें सबसे जो 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो हो जाएंगे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और जो आपको 80 सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, सॉरी 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपके सिलेबस से रिलेटेड पूछे जाएंगे। ठीक है, 80 क्वेश्चन सिलेबस से पूछे जाएंगे और जीके के 20 क्वेश्चन, जनरल एप्टीट्यूड के आपके 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद बात करते हैं तो आपको नेगेटिव मार्किंग भी रखी गई है। नेगेटिव मार्किंग कितनी है, 1/3 की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, यानी कि यदि आपके 3 क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो वहाँ से एक सही क्वेश्चन का नंबर भी काट लिया जाएगा। अब बात करते हैं कि ये जो 100 क्वेश्चन हैं या फिर जो 100 क्वेश्चन हैं ये कितने सेक्शन के अंदर डिवाइड किए गए हैं, 5 सेक्शन के अंदर क्या किए गए हैं, डिवाइड किए गए हैं। और ये जो 5 सेक्शंस हैं इनकी ड्यूरेशन की बात करें तो 18 मिनट का क्या होगा, एक सेक्शन होगा। ठीक है, और ऐसे करके आपको जो एक सेक्शन के अंदर कितने क्वेश्चन मिल जाएंगे, 20 क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इस तरीके से ये जो टोटल टाइम हो जाता है ये 90 मिनट का टाइम हो जाता है और आपके टोटल क्वेश्चन हो जाते हैं वो कितने क्वेश्चन हो जाते हैं, 100 क्वेश्चन हो जाते हैं। ठीक है, इसके बाद बात करें तो जो ईच सेक्शन है, यानी कि जैसे पहला सेक्शन आया आपका, पहला सेक्शन आएगा, ठीक है, टाइम कितना रहेगा, 18 मिनट रहेगा। ठीक है, क्वेश्चंस कितने आएंगे उसके अंदर, 20 क्वेश्चंस आएंगे। सॉरी यहाँ पे मैं क्वेश्चन कर देता हूँ, कुछ कितने क्वेश्चन आएंगे, 20 क्वेश्चन आएंगे। तो पहला सेक्शन आपका टाइम के साथ आएगा, जैसे ही 18 मिनट पूरे हो जाएंगे उसके बाद वापस से अगला सेक्शन आ जाएगा ऑटोमेटिक। ये ऑनलाइन होगी सारी चीज़, आपको किसी भी प्रकार का दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा कि आप क्वेश्चंस को वापस से रिव्यू कर पाएँ। एक बार जो आपने कुछ सेक्शन को खोल दिया उस सेक्शन को आपको कंप्लीट ही करके हटना है। ऐसा नहीं है कि वापस से आप दोबारा खोल के क्वेश्चन को रिव्यू कर सकते हैं या फिर आंसर आप आगे चल के देख पाएंगे, तो ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो ये चीज़ आप जरूर ध्यान रखनी है। तो जो क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं स्टेज वन के अंदर, तो देखिए जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए पचास परसेंटाइल रखे गए हैं, ओबीसी के लिए फोर्टी फाइव परसेंटाइल रखे गए हैं, एस सी के लिए फोर्टी परसेंटाइल आपके जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो रखे गए हैं। इसके बाद जो फिजिकली डिसेबल्ड वाले पर्सन होते हैं उनके लिए पाँच परसेंटाइल की क्या रखी गई है, छूट रखी गई है। यदि फिजिकली डिसेबल्ड जो लोग हैं वो जनरल कैटेगरी से आते हैं उनके लिए फोर्टी फाइव मार्क्स हैं, यदि ओबीसी से आते हैं तो फोर्टी मार्क्स हैं, फोर्टी परसेंटाइल है, और एस सी एस टी से आते हैं तो थर्टी फाइव परसेंटाइल उनके लिए रखा गया है। ठीक है, तो यानी कि ये पेपर कैसा है, क्वालिफाइंग पेपर है, इसके मार्क्स आपके आगे चल के नहीं जोड़े जाएंगे। इसके बाद बात करते हैं अपन किसके बारे में, preparation of list for qualified candidate for stage seconds, यानी कि स्टेज सेकंड के लिए जो क्वालिफाइंग करेंगे वो कितने होंगे, फाइव टाइम्स होंगे, कितने टोटल पोस्ट के, टोटल सीट्स के, टोटल सीट्स के कितने होंगे, फाइव टाइम्स होंगे। यानी कि यदि सौ सीट्स हैं, मान के चलिए कितनी सीट्स हैं, सौ सीट्स हैं, तो जो पहली स्टेज से हैं उतने कितने कैंडिडेट पास करे जाएंगे, पाँच सौ कैंडिडेट को पास किया जाएगा। ठीक है, फिर सेकंड पेपर के अंदर पाँच सौ कैंडिडेट के अंदर क्या होगा, कंपटीशन होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके बारे में, सेकंड कैंडिडेट के बारे में। एक चीज़ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट रह गई है कि फाइव टाइम्स अपन बुला रहे हैं, वो लोग बुलाएंगे तो कैसे बुलाएंगे, जो फिजिकल डिसेबल्ड वाले लोग हैं वो तो सभी के सभी को बुला लिया जाएगा, उनका नंबर से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, इसके बाद बात करें कि यदि कोई टाई केस हो जाता है, टाई केस का मतलब होता है कि दोनों कैंडिडेट के सेम नंबर आ रहे थे, तो इस टाइम पर क्या होगा, जो लास्ट वाला जो कैंडिडेट है लिस्ट के अंदर उसको भी सेकंड के लिए बुला लिया जाएगा। इसके बाद यदि किसी ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पे कैंडिडेट जो है क्वालिफाई नहीं हुआ है तो उसको स्टेज सेकंड के लिए नहीं बुलाया जाएगा। ठीक है, यानी कि क्वालिफाइंग मार्क्स जरूरी है आपके लिए। दूसरी बात करते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, किसकी बात कर रहे हैं पर नॉर्सेट मेन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो हुआ है क्या हुआ है, चेंज हुआ है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे चेंज हुआ है। पहले ये जो पैटर्न हुआ करता था कितने क्वेश्चन आते थे, पहले हंड्रेड क्वेश्चन आते थे और नब्बे मिनट का टाइम दिया जाता था। यहाँ पे जो क्वेश्चन रखे गए हैं वो कितने रखे गए हैं, वन सिक्सटी क्वेश्चन रखे गए हैं। कितने मार्क्स का रखा गया है, वन सिक्सटी मार्क्स के रखे गए हैं। और टाइम ड्यूरेशन कितना दिया गया है, एक सौ अस्सी मिनट का टाइम ड्यूरेशन आपके लिए दिया गया है, यानी कि तीन घंटे का टाइम आपके लिए कर दिया गया है। और क्वेश्चन कितने कर दिए गए, हंड्रेड क्वेश्चन कर दिए हैं। वही नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, कितनी, वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, यानी कि तीन सही, सॉरी तीन गलत क्वेश्चन होने पर एक सही क्वेश्चन क्या कर दिया जाएगा, गलत कर दिया जाएगा। ठीक है, ये जो आपके वन सिक्सटी क्वेश्चन हैं, वन सिक्सटी क्वेश्चन हैं, ये कितने सेक्शन के अंदर बांट दिए हैं, चार सेक्शन के अंदर इनको क्या कर दिया है, डिवाइडेशन कर दिया है। और चार सेक्शन की बात करें तो चालीस क्वेश्चन एक सेक्शन के अंदर आएंगे और फोर्टी फाइव मिनट्स का आपके लिए टाइम दिया जाएगा। वही चीज़ है, एक सेक्शन आने के बाद कंप्लीट होने के बाद दूसरा सेक्शन आपके सामने ऑटोमेटिक आ जाएगा। एक सेक्शन में फोर्टी फाइव मिनट्स का टाइम आपके लिए दिया जाएगा। ठीक है, और वही चीज़ है, वापस से आप उसको चेक नहीं कर पाएंगे। जैसे ही आपकी एक सौ अस्सी मिनट कंप्लीट हो जाएंगी, ऑटोमेटिकली जो है जो आपका एग्जामिनेशन हो गया हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा। एक सौ अस्सी मिनट से पहले आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही आप पहला सेक्शन खोलेंगे तो आपने फोर्टी फाइव मिनट्स दिए जाएंगे। फोर्टी फाइव मिनट्स कंप्लीट होने के बाद दोबारा आप पहले सेक्शन पर नहीं जा सकते। इसके लिए भी क्वालिफाइंग परसेंटेज रखी गई है, तो वो क्या है, देखिए फिफ्टी परसेंटेज रखी गई है यूआर और ईडब्ल्यूएस, यानी कि जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। फोर्टी फाइव परसेंटेज मार्क्स है ओबीसी के लिए और फोर्टी परसेंट मार्क्स रखे गए हैं एससी एसटी वालों के लिए। वहीं पीडब्ल्यू वालों के लिए क्या रखा गया है, फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन रखा गया है फिजिकली डिसेबिलिटी वाले, जिसमें अगर वो जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हैं तो forty five marks percentage, OBC से आते हैं तो forty percentage, S C S T से आते हैं तो थर्टी फाइव परसेंटेज यहाँ पे मार्क्स जो है वो रखे गए हैं। इसके बाद बात करते हैं कि यदि कोई टाई केसेस आ जाता है, यानी कि दोनों के सेम मार्क्स आ जाते हैं, दो कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके सेम मार्क्स आ जाते हैं, तो वहाँ पे क्या किया जाएगा, तो देखिए सबसे पहले कंडीशन देखी जाएगी डेट ऑफ बर्थ से रिलेटेड, यानी कि जिसकी डेट ऑफ बर्थ कम, जिसकी डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा है यानी कि जो एज में बड़ा है उसको सबसे पहले क्या रखा जाएगा, पहले नंबर पे प्रायोरिटी दी जाएगी बजाय किसके जिसकी एज कम है। दूसरे नंबर पे यदि दोनों की एज सेम रखी गई है या फिर सेम आ जाती है गलती से, तो यहाँ पे जिसके कम नेगेटिव मार्क्स होंगे या फिर जिसके कम क्वेश्चंस गलत होंगे उसको प्रायोरिटी दी जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं अपन इसके सिलेबस के बारे में। तो सिलेबस कुछ नहीं, जो आप बीएससी नर्सिंग के अंदर पढ़ते हैं वही इसका क्या रखा गया है, सिलेबस रखा गया है। इसके बाद क्या कर दिया जाएगा, इसका जो आपकी मेरिट लिस्ट है उसको प्रिपेयर कर दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन से AIIMS हैं अपने इंडिया के अंदर। तो देखिए सबसे पहले AIIMS बठिंडा है, फिर AIIMS भुवनेश्वर है, फिर AIIMS बिलासपुर है, फिर देवगढ़ है, फिर गोरखपुर है, फिर AIIMS गुवाहाटी है, फिर AIIMS जोधपुर है, AIIMS कल्याणी है, AIIMS मंगलागिरी है, AIIMS नागपुर है, AIIMS न्यू दिल्ली है, AIIMS पटना है, AIIMS रायबरेली है, AIIMS ऋषिकेश है या फिर AIIMS विजयपुर है। ऐसे टोटल पंद्रह AIIMS हैं। इनके बाद जितनी सीट्स आएंगी उसके बाद आपको ये सारी वेबसाइट पर जाके पता चल जाएगा कि किस AIIMS के अंदर कितनी सीट्स हैं। जब आप काउंसलिंग कराएंगे तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। अब अपन एक बार फाइव तुरंत से क्या कर लेते हैं, क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि कौन कौन सी जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं आपको ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले देखें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है एप्लीकेशन के लिए एक अगस्त से स्टार्ट हो गए हैं। कब तक चलेंगे, इक्कीस अगस्त तक चलेंगे, शाम को पाँच बजे तक, ध्यान रखिएगा। दूसरा बात करें जो करेक्शन की विंडो है या फिर जब आप रजिस्ट्रेशन में कोई एडिट करना चाहते हैं फॉर्म में, तो बाईस तारीख से लेकर चौबीस तारीख यानी कि दो दिन का टाइम आपके लिए तब दिया जाएगा पाँच बजे तक। इसके बाद बात करें स्टेटस ऑफ रजिस्ट्रेशन आपको देखना है या फिर लास्ट डेट ऑफ करेक्शन के लिए कोई रिजेक्टेड इमेज आई है या फिर कोई अदर डेफिशिएंसी आई है तो आपको तीस अगस्त का टाइम दोबारा मिलेगा और दो सितंबर तक के लिए आपको ये चीज़ बता दी जाएगी। यानी कि करेक्शन के अंदर कोई और लास्ट डेट आती है या फिर आप कोई इमेज है वो रिजेक्ट कर दिया गया है, दोबारा आपसे इमेज भरवाई जाएगी, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद सिटी ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर के लिए आपको एग्जामिनेशन से एक हफ्ते पहले पता चल जाएगा। एडमिट कार्ड आपके कब अपलोड हो जाएंगे, एग्जामिनेशन से दो दिन पहले आपको एडमिट कार्ड आ जाएंगे। ऑनलाइन सीबीटी स्टेज वन का एग्जामिनेशन कब होगा, डेट आपकी आ चुकी है, बिल्कुल पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस को आपको एग्जाम देना है। इसके बाद जो स्टेज सेकंड का एग्जामिनेशन है उसकी डेट आ गई है चार अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को क्या है एग्जामिनेशन देना है। रिजल्ट आपका कब आ जाएगा, to be announced in due course of time, ठीक है। और एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ है, सिटी ऑल ओवर इंडिया के अंदर आपको एग्जामिनेशन सेंटर जो है इसके देखने को मिल जाएंगे। इस तरीके से जो हमने आज की वीडियो में बात करी NORCET की जो कंप्लीट डिटेल है वो आपको यहाँ पे पता चल गई। ध्यान से देखिए, पूरे एग्जाम फॉर्म भरिए। हमने जो इसके लिए पर्टिकुलर क्वेश्चंस की सीरीज है वो भी यहाँ पे चला रखी है। इसके बाद हम थ्योरी की क्लासेस भी आपको रेगुलर प्रोवाइड कराते हैं, तो जरूर उनको देखिए, पूरी प्लेलिस्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। देश से प्यार करें, माता पिता से प्यार करें। जय हिंद।